हेलो दोस्तों, एजुकेशन पावर हब में आपका स्वागत है। आज हम राजस्थान पुलिस के जो सी पार्ट की तैयारी करवाएँगे, जिसमें टोटल पैंतालीस क्वेश्चन होंगे। लास्ट में आपको इसका टोटल का आपको बताना है कि कितने आपके सही है। तो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता देता हूँ कि अभी तक जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है एजुकेशन पावर हब को, तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दे, ताकि आपको डेली मॉर्निंग और इवनिंग में ऐसे ही पैंतालीस क्वेश्चन मिलते रहें। और ये भी बता देता हूँ कि मॉर्निंग में आठ बजे जनरल साइंस की क्लास होती है ज्योति मैम की, और इवनिंग में साढ़े आठ बजे श्वेता मैम की क्लास होती है पॉलिटिक्स की। तो उनको भी ज़रूर देखना, क्योंकि हर एग्ज़ाम में पॉलिटिक्स के और जनरल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन अपना। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद राजस्थान में सबसे प्राचीन व सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? तो स्वतंत्रता के समय कितनी रियासत थी? टोटल उन्नीस रियासतें थी, तीन ठिकाने थे, एक केंद्र शासित प्रदेश भी था। हाँ जी, एक केंद्र शासित प्रदेश भी था। कितने थे? उन्नीस रियासतें थी, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश भी था। हाँ जी। और अपना जो एकीकरण कब स्टार्ट हुआ? अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, और समाप्त कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। तो इतने में कितना टाइम लगा आपको पता है? आठ वर्ष एकीकरण में कितना टाइम टाइम लगा? सात माह और चौदह दिन लगे थे। हाँ जी। तो इसमें सबसे नवीन अपने पुरानी रियासत कौन सी थी और सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? हाँ जी, तो मे मेवाड़ और झालावाड़। सबसे नवीन तो झालावाड़ थी और सबसे पुरानी थी मेवाड़। तो इस क्वेश्चन का इतनी, इस क्वेश्चन से इतनी ही जानकारी मिलती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के एकीकरण के चतुर्थ चरण को किस नाम से जाना जाता था? चतुर्थ चरण को तो इसमें आपको बता देता हूँ। तो पहला कौन सा था? पहला चरण था मत्स्य मत्स्य हाँ जी संघ। दूसरा था पूर्व राजस्थान। तीसरा था संयुक्त राजस्थान चौथा था, चौथा तो बता ही रखा है किस नाम से जाना जाता था। चौथा वृद्ध राजस्थान। इस दिन अपने राजस्थान के मैक्सिमम सारी रियासतों का विलय हो गया था एकीकरण में। तो मत्स्य संघ को आपको मैं ट्रिक से याद करा देता हूँ। ये होता 18 मार्च 1948 को। फिर इसी के सात दिन बाद मतलब 25 मार्च को पूर्व राजस्थान, और इसके पूर्व राजस्थान इसके बाद इसी के एक महीने बाद, मतलब एक महीने बाद, इसी के पहले सात दिन, सात दिन के बाद इसी के एक महीने बाद, एक महीने बाद मतलब 18 अप्रैल को, 18 अप्रैल 1848 को। 1848 में टोटल कितने रियासत, रियासतों का हुआ था, कितने चरण हुए थे? टोटल तीन चरण हुए थे। तो फिर इसी के एक महीना, एक साल और बारह दिन बाद वृहद राजस्थान का, मतलब तीस, एक साल और बारह दिन बाद में तीस मार्च 1948 को, उन्नीस सौ उनपचास को वृहद राजस्थान का निर्माण हुआ था। इसी दिन हम राजस्थान दिवस भी मनाते हैं, राजस्थान दिवस। हाँ जी, राजस्थान दिवस। और, और वृहद राजस्थान के जो प्रधानमंत्री थे हीरालाल शास्त्री थे, और महाराजा प्रमुख थे भूपाल सिंह थे, राज प्रमुख मान सिंह थे। हाँ जी, तो इसी के साथ अपना इस क्वेश्चन से इतनी ही जानकारी मिलते हैं, मिलती है। और राजधानी को जयपुर बना दिया था वृहद राजस्थान के टाइम, राजधानी, राजधानी फिक्स कर दी थी जयपुर। और इसका उद्घाटनकर्ता भी पूछते हैं, तो उद्घाटनकर्ता कैसे याद रखेंगे? गाडगिल, गाडगिल, चाचा नेहरू, चाचा पटेल, चाचा पटेल। तो पहले चरण का गाडगिल ने, वो गाडगिल थे उद्घाटनकर्ता, दूसरे में भी उद्घाटनकर्ता गाडगिल थे, तीसरे में चाचा नेहरू, मतलब चाचा किसको बोलते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू को, और चौथे में वल्लभ भाई पटेल। तो इस तरह आपको याद रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। बहुत ही शानदार तरीके से। हाँ जी, राजस्थान में सर्वाधिक गांव किस जिले में बसे हुए हैं? जल्दी कमेंट कीजिए, आपके पास पाँच सेकंड का टाइम मिलता है।
हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा श्री गंगानगर। और सबसे कम पूछे, सबसे कम, सबसे कम किस जिले में गांव है, तो हो जाएगा सिरोही। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागफनी एवं सज्जनगढ़ की पहाड़ियाँ किस जिले में विस्तृत है? सज्जनगढ़ की पहाड़ियों के बारे में बहुत ज़्यादा पूछते हैं, जल्दी कमेंट कीजिए। हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा सज्जनगढ़ की पहाड़ी का उदयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी, पश्चिमी राजस्थान में पाया जाने वाला वह विषैला सर्प जो सांस में विष भी देता है, मतलब वो सांस को पीता है, तो क्या, क्या बोलते हैं? पश्चिमी राजस्थान का पूछे तो कहाँ पश्चिमी राजस्थान? जैसलमेर की साइड, तो उसको बोलते हैं पीवना, पीवना सांप है। तो इसकी क्या विशेषता है? ये सांस, सांस को, सांस को गिनता है, गिनने के बाद लास्ट में अंतिम टाइम में ये जो व्यक्ति का गिनता है उसी को अपनी पूंछ की मारता है, चेतावनी भी देके जाता है कि भाई बचना है तो बच लो। अगर वो उठ जाता है तो उसको क्या किया जाता है, उसको उठने के बाद किया जाता है, उसको अगर सूरज की रोशनी दिख गई तो वो ख़त्म हो जाएगा। अगर सूरज की रोशनी नहीं दिखी या मतलब धूप नहीं दिखी, मतलब रोशनी नहीं दिखनी चाहिए, उसको अंधेरे में रख के रखा जाता है, फिर उसका इलाज किया जाता है अंधेरे में रख के, उसको रोशनी दिखने से वो ख़त्म होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा पीवना। राजस्थान में वाष्प उत्सर्जन की वार्षिक दर सबसे अधिक किस जिले में है? मतलब वाष्प उत्सर्जन मतलब बारिश होती है और उड़ जाता है पानी, मतलब जल्दी सूखा होता है, तो वो होता है जैसलमेर में। वेरी नाइस, सभी का आंसर एकदम राइट आंसर आ रहा है। घड़ियालों के संरक्षण हेतु कौन सा अभ्यारण्य बनाया गया है? घड़ियालों के संरक्षण के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा जवाहर सागर। तो रावली टोडगढ़ कहाँ है? जय अजमेर में है। दर्रा अभ्यारण्य कहाँ है? कोटा में है। रामसागर कहाँ है? रामसागर, रामसागर धौलपुर में। वन विहार भी, वन विहार भी धौलपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा जवाहर सागर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी के सभी आपको याद रखना, बनास नदी पर बीसलपुर बांध किस नदी में बनाया गया है? हाँ जी, जो पेयजल के लिए सबसे बड़ी परियोजना है बनास नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? बीसलपुर। हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा टोंक। पेयजल की दृष्टि से सबसे बड़ी योजना है, पेयजल की दृष्टि से सबसे बड़ी, पेयजल की दृष्टि से सबसे बड़ी पूछे तो बीसलपुर बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलने वाली आयड़ नदी उदय सागर झील से निकलने के बाद क्या कहलाती है? बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है, पटवारी 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है। जल्दी भी कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए जल्दी। और लास्ट में आपको ये भी बताना है कि आपके 45 में से कितने सही है, आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा। और अभी तक जिसने लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के पास, ताकि उनको भी फ़ायदा हो। तो क्या है? बेड़स नदी, राइट आंसर बेड़स नदी। एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फार्म कहाँ स्थित है? यांत्रिक कृषि फार्म बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ये ये पूछा भी गया था, अभी एलडीसी 2018 में हुआ था, उसमें पूछा भी गया था। यांत्रिक कृषि फार्म सबसे बड़ा एशिया का, तो इसका आंसर होगा सूरतगढ़, गंगानगर। कपास की फसल को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? हाँ जी, ये भी पूछा गया है, पुलिस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। हाँ जी, इंग्लिश की क्लास के लिए कमेंट करना कितने बजे टाइम रखे इंग्लिश की क्लास के लिए। इंग्लिश की क्लास पटवारी में पूछते हैं और BSTC में पूछते हैं। बहुत बंदों का कमेंट आया सर इंग्लिश के बारे में बताओ, इंग्लिश की क्लास के बारे में, तो इंग्लिश की क्लास भी लगवाएंगे। अगर आप कमेंट करो कि कितने बजे आपको टाइम सूटेबल रहेगा, उसी टाइम के लिए आपको क्लास लगाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा बढ़िया, बढ़िया। राज्य की वह बोली जिसमें सिंधी भाषा के शब्दों का मिश्रण देखने को मिलता है, देखने को मिलता है। सिंधी भाषा मतलब सिंधी भाषा कौन बोलते हैं? सरदार बोलते हैं। सिंधी भाषा कौन बोलते हैं? पंजाब में बोलते हैं। तो इसका मतलब पंजाब से टच में कौन कौन से जिले लगते हैं? हनुमानगढ़ और गंगानगर। तो हनुमानगढ़ में कौन सी बोली बोली जाती है? थली बोली बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाला झाला री कुंडलिया के रचयिता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, हाला झाला की री कुंडलियाँ के रचयिता कौन है?
तो इसका आंसर हो जाएगा Ishwardas Barhath. D is correct answer. आपको मात्र पाँच सेकंड मिलता है सोचने के लिए। हाँ जी, अगर आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा तो पॉज करके आप उसका आंसर दे सकते हो, पॉज कर सकते हो आप वीडियो को, उसके बाद भी आंसर दे सकते हो। तो ईश्वरदास बारहठ। जामा या अखरंगी के ऊपर कमर पर बांधा जाने वाला वस्त्र कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, जल्दी कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा पटका। पटका is correct answer. हाँ जी, शरीर के ऊपरी भाग में कमर या घुटनों तक पहने जाने वाला वस्त्र कहलाता है। हाँ जी, शरीर के ऊपरी भाग में कमर या घुटनों तक पहने जाने वाला वस्त्र कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा अखरंगी। जल्दी कमेंट कीजिए। हाँ जी, चैत्र व अश्विन, चैत्र मतलब आसोज और चैत्र, चैत और आसोज नवरात्रा में किस देवी का मेला बढ़ता है? अगर पूछा जाए कि सबसे लंबा गीत किसका है तो जीण माता का होगा, और देवता का पूछे तो रामदेव जी का होगा। जीण माता का कितना लंबा गीत है? चार दिन और चार रातों में कंप्लीट होता है। हाँ जी, शीला देवी जय जयपुर में है और करणी माता बीकानेर में और जीण माता सीकर में है। हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये कहाँ है? सीकर रेवासा, ये करणी माता देशनोक बीकानेर और शीला माता जयपुर। इस ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित युग्म नहीं है। बदाना माता जादू टोने वाली माता है, वो कोटा में एकदम सही आंसर है। छीक माता जयपुर में सही है। ज्वाला माता जोबनेर में सही है। छींच माता कहाँ है? ये इसका गलत हो जाएगा। छींच माता कहाँ है? बांसवाड़ा में। इसका राइट आंसर बी। संत चरणदास जी का जन्म किस गांव में हुआ था? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी कमेंट कीजिए। अभी तक जिसने लाइक और शेयर नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों के पास शेयर और लाइक कर दीजिए, ताकि 45 क्वेश्चन के साथ इसके 180 क्वेश्चन करवाए जाए, क्योंकि सभी को मैं पूरी डिटेल के साथ बताता हूँ। हाँ जी, तो इसका डेहरा गांव अलवर में।
पश्चिमी राजस्थान के ख्याति प्राप्त कलाकारों को आवश्यक प्रशिक्षण देने हेतु मरुकला ग्राम की स्थापना कहाँ की गई है? मरुकला ग्राम कहाँ पर है? जो कलाकार हैं, ख्याति प्राप्त कलाकारों को आवश्यक प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग कहाँ पे दी जाती है? पश्चिमी में मरुग्राम कहाँ है? जैसलमेर में। जैसलमेर इज करेक्ट आंसर. हाँ जी। बेणेश्वर में आदिवासियों का कुंभ भरता है, कब भरता है बेणेश्वर धाम में? हाँ जी, संत मावजी के याद में भरा जाता है। हाँ जी, कब भरा जाता है? बी, माघ पूर्णिमा को। हाँ जी, माही नदी के किनारे। हाँ जी, बेणेश्वर धाम डूंगरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, केशवराय पाटन मंदिर बूंदी समर्पित है, किन को समर्पित है केशवराय पाटन? ट्वेंटी टू। तो जल्दी कमेंट कीजिए। जो है भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। ए इज करंट आंसर. वह किला जिसकी आज़ादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहाँ के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे थे। बहुत ही बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा हाँ जी, चूरू का किला। चूरू के किले वाले राजा ने किसके राजा पे डाले गए थे? बीकानेर के राजा पे डाले गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवी जनपद के सिक्कों का संबंध किस सभ्यता से है? शिवी जनपद के सिक्कों का संबंध किस सभ्यता से है? तो इसका आंसर हो जाएगा नगरी। विमल शाह ने आबू के दिलवाड़ा गांव में भगवान आदिनाथ का मंदिर कब बनवाया था? भगवान आदिनाथ का मंदिर कब बनवाया था? किसने बनवाया था? विमल शाह ने बनाया था। और कहाँ पर है? आबू। आबू कहाँ में? आबू में कहाँ पे? दिलवाड़ा गांव में। तो ये भी आपको याद रखना है क्वेश्चन के साथ भी। हाँ जी, ट्वेंटी फाइव का तो एक हज़ार इकतीस में बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस किले का नाम बहादुर शाह प्रथम ने मोमिनाबाद रखा था? मोमिनाबाद।
तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा आमेर के किले का नाम रखा था मोमिनाबाद। किसने रखा था? बहादुर शाह प्रथम ने। मंडोर का प्रतिहार, मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों के किस शाखा द्वारा राठौड़ों को भेंट में दिया गया था? मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों की शाखा द्वारा राठौड़ों को दिया गया था। किस शाखा के द्वारा दिया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा इंदा, इंदा शाखा द्वारा दिया गया था। आवा के युद्ध में, क्वेश्चन को ध्यान से देखना और उसके बाद आंसर देना। आवा के युद्ध में किस अंग्रेज को मारकर क्रांतिकारियों ने उसके सिर को आहुआ के किले पर लटकाया था? हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा मैकमोहन। ये युद्ध कब हुआ था? 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन के मध्य। इस, इस युद्ध को क्या कहा जाता है? चेलावास का युद्ध कहा जाता है, चेलावास का युद्ध। और एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, काले गोरों का युद्ध। ये किन किन के बीच में हुआ था? अंग्रेज अधिकारी और जोधपुर प्लस क्रांतिकारियों के बीच में। तो क्रांतिकारी कौन थे? कुशाल सिंह ठाकुर थे। और अंग्रेज अधिकारी कौन था? एजीजी, ये मैकमोहन था। और उस समय जोधपुर का राजा कौन था? जोधपुर का, जिन्होंने साथ दिया था। हाँ जी, पहले तो अपने ओनार सिंह आए थे, फिर राजा भी आए थे। हाँ जी, हाँ जी, अठारह सौ सत्तावन के समय राजा कौन था मारवाड़ का? जल्दी कमेंट करो, जल्दी कमेंट करो कौन था।
तख्त सिंह था, तख्त सिंह था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तख्त सिंह था। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आंदोलन का मामला प्रश्न के माध्यम से ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में उठाया गया था? जल्दी बताओ ट्वेंटी एट में। हाँ जी, तो सीकर का जो मामला था उसको उठाया गया था ब्रिटिश के, ब्रिटिश के हाउस ऑफ कॉमन में उठाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजोलिया किसान आंदोलन से विजय सिंह पथिक के अलग होने पर आंदोलन का नेतृत्व किसने संभाला था? विजय सिंह पथिक बिजोलिया आंदोलन को छोड़ दिए गए थे, मतलब वहाँ से निकल गए थे, तो उसके बाद उन्होंने किसने संभाला था बिजोलिया किसान आंदोलन? तो जमनालाल बजाज और हरिभाऊ उपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृद्ध राजस्थान संघ के उद्घाटनकर्ता कौन थे? वृद्ध राजस्थान संघ के अभी बताया था, वृद्ध राजस्थान के गोडगिल गोडगिल चाचा पटेल। हाँ जी, चौथा चरण था तीस मार्च को, चौथा चरण तीस मार्च का, तो इसका आंसर है पटेल, चाचा पटेल। राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है। पानसराय से तात्पर्य है, पानसराय से तात्पर्य है पानी की निकासी पर लगान। हाँ जी, अरावली पर्वतमाला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पहली तो अपनी कौन सी है? गुरु शिखर, फिर शेर, फिर जरगा। हाँ जी, सत्रह सौ बाईस मीटर तो है अपनी गुरु शिखर। गुरु शिखर कितनी है? सत्रह सौ बाईस। और शेर दूसरी कौन सी है? शेर, तो पंद्रह सौ सत्तानवे। तीसरी जरगा, जरगा कितनी है? चौदह सौ इकतीस। हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा B is C is correct answer. Haldighati एवं खानवा से संबंधित जिलों का क्रमशः सही उगम कौन सा है? हल्दीघाटी कहाँ है और खानवा कहाँ है? जल्दी बताओ।
जी, हल्दी घाटी कहाँ है? राजसमंद। और खानवा कहाँ है? भरतपुर में। तो इसका आंसर ए हो जाएगा डी। सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से है? तो इनको जेल में यातनाओं के कारण मृत्यु हो गई थी। हाँ जी, तो जैसलमेर से है। राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, सभी को एकदम शानदार तरीके से आंसर देना है। हाँ जी, शानदार तरीके से सभी का आंसर एकदम नाइस तरीके से आ रहा है, सभी की अच्छी तैयारी है। शारदा, हाँ जी, सुनील कुमावत, कैलाश रेबारी, महेश कुमावत, हाँ जी, सभी का एकदम शानदार तरीके से आ रहा है। तो उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिल्प शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? रूप मंडन थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर है मूर्तिकला से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर की स्थापना कब हुई थी? हाँ जी, जहाँ गोडावण की शरण स्थली है, सबसे ज़्यादा गोडावण कहाँ रहते हैं? राष्ट्रीय मरु उद्यान में रहते हैं। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। हाँ जी, बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास क्या कहलाता है? हाँ जी, बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास क्या कहलाता है? चांदबाला, चांच, चांदमारी या चांचड़? तो इसका आंसर हो जाएगा चांदमारी। हाँ जी, फायरिंग करने जाते हैं तो फायरिंग इंग्लिश का शब्द है, लेकिन उसको बोलते हैं चांदमारी। हाँ, पाली जिले में किस नदी का उद्गम होता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। हाँ जी, एल डी सी दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है। ये जितने भी क्वेश्चन है वो किसी न किसी पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। BSTC और राजस्थान पुलिस और पटवारी के लिए इसमें से कम से कम पाँच या छः क्वेश्चन मिल जाएंगे इसी टेस्ट क्विज से। हाँ जी, क्योंकि रिपीटेड होते हैं हर क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सुकड़ी नदी। राजस्थान राज्य की आत्मा किस नृत्य को कहा जाता है? हाँ जी, नृत्यों से संबंधित मैंने पहले भी एक वीडियो बना रखा है अलग से, प्ले लिस्ट में जाके आप देख सकते हो। उसमें आपको ट्रिक के साथ आपको याद करा रखे हैं। व्यावसायिक नृत्य, हाँ जी, जनजातियों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य, हाँ जी, स्थानीय नृत्य, तो इसका आंसर हो जाएगा आत्मा। किसको क्या कहा जाता है? घूमर को कहा जाता है। हाँ जी। त्रिपुरा सुंदरी का मेला किस जिले में पड़ता है? त्रिपुरा सुंदरी जो अपने पूरे मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की आराध्य देवी थी, जो पूज के उनको पूज के अपनी जो प्रचार यात्रा शुरू करती थी। कहाँ पे है? बांसवाड़ा में। एकदम राइट आंसर बांसवाड़ा। सभी को आना चाहिए ये तो, सभी का आंसर एकदम राइट है। अजय राज के वंशज विग्रह राज चतुर्थ द्वारा रचित प्रसिद्ध नाटक का नाम है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, आर ए एस प्री उन्नीस सौ निन्यानवे में पूछा गया क्वेश्चन ये, और फिर पटवारी दो हज़ार ग्यारह में पूछा था, और ये ग्राम सेवक दो हज़ार आठ में भी पूछा गया क्वेश्चन है। तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। हाँ जी, तो इसका आंसर हो जाएगा हरिकेली। नवलखा सागर किस जिले में स्थित है? नवलखा सागर, नवलखा सागर पूछे या नवलखा बावड़ी पूछे तो एक ही है। तो इसका आंसर है बी, बूंदी में है। राज्य में प्रवेश करने वाले पश्चिमी विक्षोभों का उत्पत्ति क्षेत्र है, जो सर्दियों में होते हैं, जिसको माउट बोलते हैं। हाँ जी, माउट का संबंध किससे है? जो पश्चिमी विक्षोभों का उत्पत्ति क्षेत्र है, राजस्थान में प्रवेश करने वाली, जो सर्दियों में जो बारिश या धुंध या कोहरा जो भी आता है, जिसको हम, हाँ जी, भूमध्य सागर से। लास्ट अंतिम क्वेश्चन, राजपूताने के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया? हाँ जी, किन्होंने भाग नहीं लिया? तख्त सिंह थे। कहाँ के राजा थे? जोधपुर के राजा थे। हाँ जी, टोटल हाँ जी पैंतालीस क्वेश्चन हो गए हैं। तो पॉलिटिक्स की क्लास प्रत्येक दिन इवनिंग में आठ बजे होती है, साढ़े आठ बजे पॉलिटिक्स की क्लास, जिसमें टॉप राजनीति के टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो पिछले एग्जाम में पूछे जाते हैं वही करवाए जाते हैं। तो आप लेना मत भूलें, क्लास अटेम्प्ट करना है। नेक्स्ट क्लास है जनरल साइंस की। जनरल साइंस की क्लास कब होती है? मॉर्निंग में आठ बजे, मॉर्निंग में आठ बजे एवरी डे। हाँ जी, ज्योति मैम की होती है, एम एस सी बायो उत्तराखंड से है क्वालिफाई।
नेक्स्ट अपनी क्लास होती है मॉर्निंग में नौ बजे और इवनिंग में नौ बजे। हाँ जी, अटेम्प्ट करना मत भूले, ताकि पर डे आपको पैंतालीस क्वेश्चन तो मतलब पैंतालीस पैंतालीस नब्बे तो महीने में सत्ताईस सौ क्वेश्चन आपको कंप्लीट होते हैं। और, और पंद्रह सौ क्वेश्चन जनरल साइंस और पॉलिटिक्स के क्वेश्चन भी आपको क्लियर होते हैं और कंप्यूटर के भी क्वेश्चन क्लियर होते हैं। हाँ जी, ये हम आपको पता ही है। और एक कमेंट करके जल्दी बताओ कि इंग्लिश की क्लास कितने बजे लगाएँ। इंग्लिश की क्लास आपके कहने पे वही टाइम फिक्स रखेंगे जो इंग्लिश की क्लास का अच्छा रहेगा। जल्दी कमेंट करके आप खुद अलग से कमेंट करके भी बोल सकते हैं, सर इंग्लिश की क्लास इतने बजे लगाओ। उसके लिए आपको व्हाट्सअप नंबर भी है, उस पर बता देना है जल्दी। हाँ जी, सन सोमवार से लगाएँगे, जल्दी बताना कि इंग्लिश की क्लास कब लगाएँ। Nine three zero nine four eight zero four zero three पे आप मैसेज करना, अपनी राय देना, उसके अनुसार लगाएँगे। इसी के साथ अपनी टेस्ट क्विज कंप्लीट होती है। हाँ जी, तो जय हिंद, जय भारत।